भारत और वेस्टइंडीज के बीच दो टेस्ट मैचों की सीरीज संपन्न हो गई है और इस सीरीज में भारत को एक शून्य की जीत मिली। पहला टेस्ट भारत ने एक पारी और 141 रनों से जीता था, तो दूसरा टेस्ट मैच जो है बारिश के कारण धुल गया, पांचवें दिन खेल नहीं हो सका और मैच ड्रॉ रहा। भारत ने इस सीरीज के लिए कुछ प्रयोग किए थे, उन प्रयोगों की बात करेंगे कि वो कितने सफल रहे। ये भी बात करूंगा कि ये जो सीरीज भारत और वेस्टइंडीज के बीच खेली गई टेस्ट मैचों की, उसमें किस खिलाड़ी ने सबसे ज्यादा रन बनाए, top 5 batter कौन है, top 5 bowler कौन है इस सीरीज से, उनकी बातें होंगी और किनके लिए निराशाजनक रहा ये सीरीज, इस पर भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन पहले बता दूं कि आप देख रहे हैं न्यूज बाइस्कोप और मैं हूं राकेश रंजन। भारत और वेस्टइंडीज के बीच दो टेस्ट मैचों की सीरीज भारत ने एक शून्य से जीत ली है। दूसरा टेस्ट मैच जो है वो ड्रॉ हुआ, पांचवें दिन एक भी गेंद नहीं फेंकी गई और मुकाबला बराबरी पर छूटा। अब इस सीरीज के बाद अगर हम बात करें तो भारत के लिए क्या-क्या पॉजिटिव रहा, हम इसकी चर्चा करते हैं। तो देखिए, भारतीय चयनकर्ताओं ने एक प्रयोग किया था वेस्टइंडीज के खिलाफ कि उन्होंने कुछ एस्टैब्लिश्ड प्लेयर को इस दौरे पर नहीं भेजा था, जैसे cheteshwar pujara नहीं थे, मोहम्मद शमी नहीं थे, तो इन जैसे खिलाड़ियों को इस टेस्ट सीरीज से अलग रखा गया था और युवा खिलाड़ियों को आजमाया गया था। yashsvi jaiswal टीम में आए थे, mukesh kumar टीम में आए थे, ishan kishan टीम में आए थे। तो इसका क्या रिजल्ट आया? तो अगर आप देखें तो इस सीरीज की अगर हम खोज की बात कर लें तो yashsvi jaiswal इस सीरीज की खोज रहे और उन्होंने भविष्य के लिए बहुत सारी उम्मीदें बंधा दी हैं। तो ये जो प्रयोग रहा ना बीसीसीआई का कि युवा खिलाड़ी और अनुभवी खिलाड़ियों का एक मिश्रण हो, उन दोनों को मिलाकर एक टीम बनाई जाए और देखा जाए कि ये जो ट्रांजिशन पीरियड है इसको सफलतापूर्वक कैसे आगे बढ़ाया जाए कि युवा खिलाड़ी आए, कुछ एस्टैब्लिश्ड प्लेयर रहें और उनके मार्गदर्शन में युवा खिलाड़ी जो है टीम को लेकर आगे बढ़ें। तो इस मामले में ये टेस्ट सीरीज जो है भारत के लिहाज से पूरी तरह से सफल रहा। अगर हम इस सीरीज में टॉप 5 बैटर्स की बात करें रनों के लिहाज से, तो हम बात करेंगे कि yashsvi jaiswal इस टेस्ट सीरीज में सबसे सफल बैटर रहे। भारत के नवोदित खिलाड़ी टैलेंटेड yashsvi jaiswal ने दो टेस्ट मैच में 3 पारियां खेली और उन्होंने दो सौ छियासठ रन बनाए, जिसमें पहले टेस्ट में जो कि उनकी पहली पारी थी उसमें 171 रनों की पारी भी शामिल है। दूसरे टेस्ट की पहली पारी में भी उन्होंने अर्धशतक जमाया था। तो ये जो भारत वेस्टइंडीज के बीच दो टेस्ट मैचों की सीरीज हुई उसके सबसे सफल बल्लेबाज रहे yashsvi jaiswal. rohit sharma और virat kohli ने भी जो है अपने फॉर्म में वापसी की है। अगर हम बात करें तो rohit sharma ने इस सीरीज में 240 रन बनाए, जो yashsvi jaiswal के बाद सबसे ज्यादा है। तो दूसरे नंबर पर rohit sharma है, उन्होंने 240 रन बनाए, एक शतक शामिल है, दो अर्धशतक शामिल है। तीसरे नंबर पर virat kohli हैं, जिन्होंने कि एक रन बनाए और अगर हम औसत की बात करें तो विराट जो हैं वो पहले नंबर पर रहे, उनका जो एवरेज है वो 98.50 का रहा। लेकिन रन बनाने के मामले में विराट इस सीरीज में तीसरे नंबर पर रहे। चौथे नंबर पर वेस्टइंडीज के कप्तान क्रेग ब्रेथवेट थे और पांचवें नंबर पर वेस्टइंडीज के ही उदयमान खिलाड़ी एथानेज थे। तो ये हो गए top 5 batter. अगर हम top 5 bowler की बात करें तो यहां पर भी पहले तीन पोजीशन पर जो है भारत का दबदबा रहा। सबसे ज्यादा विकेट जो है वो रविचंद्रन अश्विन ने लिए, उन्होंने 15 विकेट लिए। दूसरे नंबर पर रविंद्र जडेजा हैं जिन्होंने 7 विकेट लिए, सिराज को भी 7 विकेट मिला। तो ये टॉप 3 गेंदबाज हैं इस सीरीज के, तीनों ही भारतीय हैं। चौथे नंबर पर वॉरिकेन आते हैं वेस्टइंडीज के, जो लेफ्ट आर्म स्पिनर हैं, उन्होंने 5 विकेट लिए और केमोर रोच जो हैं वो पांचवें नंबर पर हैं। तो ये जो है top 5 bowler की बात हमने कर ली। अगर हम बात करें निराश होने वाली बात है तो किसके लिए निराश होने की बात है, तो ajinkya rahane के लिए आप कह सकते हैं कि यह दौरा निराशाजनक रहा। लंबे समय के बाद उनकी टेस्ट टीम में वापसी हुई थी world test championship के फाइनल में और वहां पर उन्होंने अपनी वापसी शानदार की थी, तो इससे उनकी उनसे उम्मीदें बढ़ गई थी और यही वजह है कि इस टेस्ट सीरीज के लिए उन्हें टीम का उपकप्तान बनाया गया था। लेकिन इस मौके का लाभ जो है ajinkya rahane नहीं उठा पाए और मुझे लगता है कि ये उनके लिए चिंता की बात है, क्योंकि बहुत सारे टैलेंटेड युवा खिलाड़ी जो हैं वो लाइन में लगे हुए हैं, टीम में अंदर आने के लिए उस दरवाजे को नॉक कर रहे हैं। गिल के लिए भी एक नया एक्सपीरियंस था 3 नंबर पर बल्लेबाजी करना टेस्ट मैचों में, क्योंकि वो रोहित के साथ जो है पारी की शुरुआत करते आ रहे हैं पिछले कुछ टेस्ट मैचेस से जो उन्होंने खेले हैं। लेकिन अगर हम बात करें कि इस दो टेस्ट मैचों की सीरीज खेली गई उसमें गिल का प्रदर्शन आशा अनुरूप नहीं रहा। हालांकि जो दूसरे टेस्ट मैच की दूसरी पारी हुई वहां पर उन्होंने कुछ लय पाई है। तो जो एक cheteshwar pujara की जगह भरने के लिए गिल को आजमाया गया है तीन नंबर पर, वो अभी तक तो बहुत सफल नहीं हुआ है, लेकिन चूंकि shubman gill एक टैलेंटेड खिलाड़ी हैं तो उन पर विश्वास जताया जा सकता है। देखिए, जो भारत का अगला टेस्ट मैच होगा वो साउथ अफ्रीका से होगा और अभी उसमें चार पांच महीने का वक्त है, बीच में बहुत सारे लिमिटेड ओवर्स के मैच खेले जाएंगे, तो इन सब के बीच जो साउथ अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट सीरीज होनी है उस पर सबकी नजर बनी रहेगी, क्योंकि world test championship के लिहाज से बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रहा है। यहां पर एक ड्रॉ जो बारिश की वजह से हो गया उससे भारतीय टीम को नुकसान हुआ है। तो फिलहाल जो भारत और वेस्टइंडीज के बीच टेस्ट सीरीज खेली गई उससे जुड़ी जो तमाम बातें हैं, तमाम पहलू हैं, उस पर हमने आपसे बातचीत की। अभी आपसे अनुमति चाहूंगा, इजाजत दें, नमस्कार।